Hi everyone and most welcome in my YouTube channel Medical Knowledge 360 degree So, आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे popular eye drops के बारे में यानि की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कि कौन से eye drop जो है वो किस काम यूज होती है और जो है normal जो eye drops है उनके बारे में जो है आज हम देखेंगे जो की market में famous है So, चलिए start करते हैं सबसे पहली जो eye drop है डाइट ही refresh tear Refresh tear जो है अगर आप market में जाएंगे तो आपको जो ही कुछ इस परकार की जो है दिखाई देगी और अगर हम इसकी price के बात करें तो यह approach 140 rupees में जो है आपको market में मिल जाएगी अगर हम इसकी composition के बात करें तो यह 0.5% carboxymethyl cellulose से मिल कर बनती है और इसका अगर हम use देखें यानि कि किस चीज में जो हम इसका अस्तमाल करते हैं तो in case अगर जो है किसी person को dry eyes यानि की अगर उसको जो है अपनी आखों में ऐसा लग रहा है कि उसकी आखें है वो सूखी सूखी सी हो चुकी है या फिर जो है उसमें जो है moisture की कमी है तो उस case में जो है आप refreshed ear eye drops का यूज है यूज कर सकते हैं यह काफी एक अच्छी medicine है तो यह नीम, तुलसी, टर्मरीक और हनी यानि की हल्दी, सहद, नीम और तुलसी से जो है यह मिलकर बनी हुई होती है और यह promote करती है clear vision को अगर हम इसका यूज की बात करें तो यह जो है clear vision को जो है promote करती है now इस image में आप देख सकते हैं कि इसकी जो है composition यानि कि किस किस से जो है मिलकर बनता है तो अगर हम बात करें तो यह निमबाप, ब्रिंग राज, इसके अलावा जो है निरकुपुंदी, तुलसी पत्र, सत्रपत्री, यमानी इसके साथ साथ भी भूसाई चीजे जो है इसमें जो है यह उनसे मिलकर बनती है अब इसके बात जो हमारी थर्ड eye drop आती है that is opta care eye drop opta care eye drop जो है यह एक हिमाल्य के दुआरा जो है बनाई गई है हिमाल्य कमपनी के दुआरा अगर हम इसके composition के बात करें तो यह honey और rose से मिलकर बनी है और इसका जो है हम use करते हैं eye strain, redness और dryness के case में यानि कि अगर किसी person को जो है आखों में strain महसूस होता है या फिर उसको जो है उसकी आखे जो है red हो चुकी है या फिर उसको जो है dryness महसूस होती है तो उस case में जो है आप opta care eye drop का जो है use कर सकते हैं अगर हम इसकी market में price की value, price की बात करें तो यह 60 rupees के आसपास जो है आपको मिल जाएगी अगर हम इसकी जो है composition की बात करें contents वो आपको उसमें मिल जाएंगे अब बात करते हैं हमारी foot eye drop के बारे में जिसका नाम है scenario Mary Tina यह एक homopathic eye drop है जिसका जो है हम use करते है redness और dryness के case में और यह जो है promote करती है clear vision को उसके बाद हमारी आती है disti eye drop जो की पतंजली के दुवारा जो है दी हुई है अगर हम सी composition की बात करें तो यह onion गिंगर और honey से मिलकर बनती है इसके बाद जो हमारी eye drop आती है datty ciplox ciplox जो है यह इस medicine के लिए आपको जो है डॉक्टर का prescription होना बहुत जादा जरूरी है और यह जो medicine है यह हम डैक्टर इंफेक्शन के case में जो है यूज करते हैं अगर composition के बात करें तो जो इसकी composition है datty 0.3% जो है इसमें जो है ciprofishlox depressed और यह जो है हम बैक्टर इंफेक्शन के case में जो है इस medicine का हम यूज करते हैं सो आज की वीडियो में बस इतना ही होप वीडियो आपको पसंद आई होगे इनकेस वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा थैंक यू